प्यारे दोस्तों, हमें कम से कम दो साल हो चुके हैं आप लोगों से रूबरू होते वे। आज तक कभी भी हमने आप से किसी भी प्रकार से अपनी पीडा को जाहिर नहीं किया। परन्तु आज इती होने के बाद हम आप लोगों के बीच अपनी पीडा को लेकर आए हैं, पूरे दो साल से हम पून रूप से प्रयास करते हैं कि हम कोई भी ऐसी गलती ना करें जिससे कि यूटूब स्टैनल को किसी भी प्रकार से कोई दिक्कत हो, हम उनकी हर सिचुएशन, ह हमें मौन्टोलाइस से हटा दिया और उसके बाद उसका कोई कारण भी नहीं बताया और हम एक महीने तक वैसे ही मैनत करते रहें, अब आज फिर उन्होंने हमें मौन्टोलाइस से हटा दिया है, अब आप ही लोग बताईए कि बार बार ऐसे हत्सोर साइद करने से हम काम कैस करें जब हम पूरी लगन के साथ हर प्रकार से कारे करने की कोशिस करते हैं तो फिर हमें बार-बार इस प्रकार से क्यूं torture किया जाता है आप लोगों से उमीद है कि आप लोग हमें please कोई ऐसा solution बताएं कि हम जब अपने मन से कार कर रहे हैं उसके बाद हमें इस प्रकार से क्यों किया जाता है या तो आप हमें declare कर दें कि हमें किस प्रकार से कारे करना है अगर नहीं करना चाहते तो please हमारी help कीजे हमें नहीं समझ में आरा कि हमें किस प्रकार से कारे करना चाहिए हम हर प्रकार से दिल से कोशिस करते हैं काम करने की और जैसे हम थोड़ा सा उच्छा उठने की कोशिस करते हैं तभी हमारे मोंटलाइजेशन को हटा दिया जाता है और फिर से हम को शुरुआत करनी होती है जीरो पॉइंट से ये तो अच्छी बात नहीं है फिर भी हम उन यूट्यूब चैनल वाले ओफिसरों से ये गुजारिस करते हैं कि आप हमें बताईए कि हमें क्या करना है हम उसी प्रेकार करेंगे पर बार-बार हमारे चैनल को मोंटलाइजेशन से न आटाएं इससे हमें काफी पीड़ा होती है जिस काम को लेकर हम दिल से काम करते हैं उसको हर प्रेकार से आप आहत करते हैं आगे से उमीद करेंगे कि आप हमें इस प्रेकार से हद्सोच साइथ नहीं करेंगे